राजस्थान के सीकर के एक गांव में हाल ही में एक सास ने अपनी विधवा बहू की शादी करवाई है। महज तीन महीने की शादी के बाद जब कमला देवी का बेटा चल बसा तो उनके दिल में बस यही सवाल था कि बहू, जो महज इक्कीस साल की है, अपना जीवन कैसे काटेगी। एक सास के बहुत अरमान होते हैं जब वह अपनी बहू को लाती है। मेरे भी थे। मुझे सुनीता बहुत प्यारी लगती थी, वह मेरे बेटे की पसंद थी। घर में जब आई तो बहुत ही अपनेपन से रहने लगी। उसकी हंसी से मेरे घर में रौनक हो गई। शादी के कुछ समय बाद ही मेरे बेटे को एमबीबीएस करने किर्गिस्तान जाना था। बेटे के विदेश चले जाने के बाद भी उसके व्यवहार में कोई कमी नहीं आई। जीवन बहुत खुशहाल था, लेकिन तभी अचानक मेरे जीवन में भूचाल आया। मेरे बेटे को किर्गिस्तान में ही ब्रेन स्ट्रोक हुआ और वह चल बसा। बेटा अगर दुनिया में ना रहे तो माँ की हालत क्या होगी, यह तो शब्दों में बयां करना मुश्किल है। एक सदमा था जो मेरे पूरे परिवार को लगा। कुछ सोचने समझने की स्थिति में हम लोग कुछ महीनों तक नहीं थे, लेकिन इस सदमे से बाहर आकर जब अपनी बहू की तरफ देखा तो वह सवाल और चुनौती बनकर मेरे सामने खड़ी थी। साथी के बिना अकेली हो गई थी वह। कैसे काटेगी इतनी बड़ी जिंदगी? यह सवाल मुझे सोने नहीं देता था। वह मेरे बेटे के चले जाने के बाद बिल्कुल चुप हो गई थी। कभी बैठे बैठे रो देती तो कभी गुमसुम रहती। समझ नहीं आ रहा था कि इस बच्ची का क्या भविष्य होगा। जब पूछा क्या तुम्हें वापस अपने घर जाना है तो इसने मना कर दिया। वह बोली, मम्मी मैं पढ़ना चाहती हूँ। मैंने उसे बताया कि बेटा चार से पाँच साल लगेंगे तुम्हें अपने पैरों पर खड़े होने में। वह तैयार थी। उस समय मुझे लगा कि जीवन एक नई करवट लेने को तैयार है। उसे एम ए बी एड करवाया। हम तो गांव में रहते हैं, लेकिन प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए उसे शहर पढ़ने भेजा। जब भी घर आती, मेरे कमरे में मेरे साथ ही सोती। उसकी बातें कभी खत्म नहीं होती थीं। कभी सहेलियों की, कभी कॉलेज की बातें करती।
मेरे तो दो बेटे हैं और यह मेरे छोटे बेटे की बीवी है। बहू से बेटी का रास्ता इसने कब तय किया, मुझे पता ही नहीं चला। मैं एक सरकारी टीचर हूँ। स्कूल में भी सभी टीचर्स इसके बारे में मुझसे बातचीत करते थे, पूछते थे कि आपकी बिटिया कैसी है, उसकी पढ़ाई कैसी चल रही है। जब इसकी सरकारी नौकरी लगी तब विचार आया कि एक मंजिल तो पाली, लेकिन अब इसकी शादी करवानी है। शुरुआत में यह तैयार नहीं थी। सास नहीं, अब माँ हूँ उसकी। उसे मानसिक रूप से मैंने तैयार किया। उसे बताया कि जीवन में आगे बढ़ना कितना ज़रूरी होता है। मुझे नहीं लगता कि मैंने कुछ अनोखा किया उसके साथ, जो किया मुझे लगता था कि मेरी जिम्मेदारी है। अपने ही घर से मैंने उसे विदा किया। मुझे वह बहुत याद आती है। अपनी शादी के बाद पगफेरे की रस्म के लिए भी वह यहीं आई थी। यह घर अब उसका मायका है। उसके जीवन को एक नई दिशा मिली। तसल्ली इस बात की है कि उसका जीवन संवर गया।